अस्सलाम वालेकुम, welcome to code with Naqvi. मैं हूं आपका टीचर तौकीर और आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं CSS overflow को। Overflow का मतलब ही पता चल रहा है कि ऐसी चीज के जो अपने कंटेनर से, अपने बॉक्स से बाहर आ जाए, यानी कि एक बॉक्स है उसमें कुछ, एक ग्लास है उसमें पानी मैं डाल रहा हूँ और वो पानी जो है वो ग्लास से ज्यादा हो गया, यानी कि ग्लास से वो बाहर आना शुरू हो गया तो वो Overflow होना शुरू हो गया। तो इसी तरह हमारी वेबसाइट में कुछ कंटेंट ऐसा होता है कि सम टाइम वो Overflow होना शुरू हो जाता है और हम लोग उस प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्व करेंगे, तो आइए हम लोग उसको सीखते हैं कि कैसे हम लोग Overflow की प्रॉपर्टी css के अंदर यूज कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जी हम लोग बात कर रहे हैं Overflow की, तो Overflow में मेरे पास यहाँ पे चार तरह की प्रॉपर्टीज होती हैं, विजिबल, हिडन, ऑटो स्क्रॉल और एक Overflow-x और एक Overflow-y। तो विजिबल जो होती है वो बाय डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी होती है। जब भी हम कोई एलिमेंट क्रिएट करते हैं html के अंदर तो visible property by default assign हो जाती है। आ, मेरे पास यहाँ पे V S code editor open है और यहाँ पे मैंने इंडेक्स और स्टाइल की दो फाइल दी हुई हैं और इन्हें आपस में लिंक किया हुआ है। तो अभी मैं यहाँ पे एक डिव टैग ले रहा हूँ, डिव मैं यहाँ पे लिखता हूँ और मैं कुछ डमी टेक्स्ट ले लेता हूँ, div fifty lorem fifty, shift alt F और मैं इसे इंडेंट कर लेता हूँ। और इंडेंट करने के बाद मैं इसे अगर लाइव सर्वर में ओपन करूँ अभी तो हमें ये कुछ इस तरह से नज़र आ रहा होगा लाइव सर्वर में, ठीक है। अब मैं इस डिव की कुछ विड्थ और कुछ हाइट लेता हूँ। मैं डिव को यहाँ पर स्टाइल करता हूँ डिव, और यहाँ पे मैं इसकी हाइट, हाइट इसकी ले लेता हूँ फिफ्टी पिक्सल और विड्थ इसकी ले लेता हूँ, विड्थ इसकी 200 पिक्सल ले लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे एक बैकग्राउंड कलर असाइन कर देता हूँ, बैकग्राउंड कलर असाइन करता हूँ ई ई थ्री, कुछ ब्लू येलो सा कलर आ जाएगा थ्री पे। तो अभी मैं इसको अगर दिखा सकूँ तो आपको कुछ इस तरह से ये हमें कलर नज़र आ रहा है। अच्छा, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये टेक्स्ट जो है वो Overflow हो रहा है। अगर मैं इसके गिर्द बॉर्डर लगाऊं तो आपको ज़रा मज़ीद वाज़ेह हो जाएगा कि मैं यहाँ पे दिखाना क्या चाह रहा हूँ। मैं अगर यहाँ पे आप border two pixel solid red border अगर मैं यहाँ पे लगा दूँ तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा डिव है और ये जो जितना इससे बाहर का टेक्स्ट है ये Overflow हो रहा है, मतलब कि ये कंटेनर की जगह इतनी नहीं है लेकिन ये बाहर आ रहा है। तो अब हम लोग इसको, इस प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्व करेंगे? आ, मेरे पास कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी Overflow विजिबल। विजिबल मैंने कहा था कि ये वो प्रॉपर्टी होती है जो बाय डिफ़ॉल्ट असाइन कर दी जाती है। अगर मैं बात करूं Overflow और मैं यहाँ पे विजिबल की बात करूं तो देखेंगे, आप देखेंगे कि यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ये एज it is ही है। लेकिन जैसे मैं यहाँ पे हिडन अप्लाई करता हूँ, ये देखें हिडन अप्लाई किया, सेव किया और मैं एडिटर में गया तो आप देख सकते हैं कि जो बाहर वाला टेक्स्ट था वो बिल्कुल कट गया, वो ख़त्म हो चुका। तो ये हिडन का काम है कि अगर जितना भी कंटेनर से टेक्स्ट बाहर आ रहा है वो उसी क्या करेगा कि उसे वहीं पे स्टॉप करवा देगा। तो ये Overflow हिडन का काम है। आ, उसके बाद ऑटो और स्क्रॉल। अच्छा, ऑटो और स्क्रॉल में बेसिकली कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, आ, लेकिन इसे हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो पहले मैं यहाँ पे स्क्रॉल करके दिखाता हूँ। स्क्रॉल क्या करेगा कि scroll left right up down चारों साइड्स पे आपको स्क्रॉल अवेलेबल, मतलब कि स्क्रॉल मुहैया कर देगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे left right up down scroll bar, वो अलग बात है कि यहाँ पे बार नहीं आई, लेकिन अभी ज़रूरत नहीं थी बार की, लेकिन इसने यहाँ पे अपना वो बॉर्डर, वो निशान उसने स्क्रॉल का यहाँ पे विजिबल कर दिया है। तो ये स्क्रॉल का काम है। आ, ये स्क्रॉल आपको समझ आ गई होगी। लेकिन अगर जैसे मैं यहाँ पे ऑटो को अप्लाई करूँ तो ऑटो क्या करेगा, ऑटो प्रॉपर्टी ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि जो वहाँ पे स्क्रॉल लेके आती है जहाँ पे ज़रूरत है, वहाँ पे स्क्रॉल अप्लाई नहीं करेगी जहाँ पे हमें ज़रूरत नहीं है। तो अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्क्रॉल अप्लाई हुआ, लेकिन ये यहाँ पे नीचे स्क्रॉल अप्लाई नहीं हुआ। तो ये है हमारे पास बेसिक चार प्रॉपर्टी Overflow की। अब तो जी अब हम लोग बात कर रहे हैं Overflow-x की और Overflow-y की। तो एक्स में मैंने बताया था कि हमारे पास लेफ्ट राइट की जो स्क्रॉल होती है वो एक्स एक्सिस पे चल रही होती है और अप डाउन जो वर्टिकल होती है वो वाई एक्सिस पे चल रही होती है। तो अगर मैं Overflow-x अप्लाई करूं और मैं अगर यहाँ पे ऑटो को अप्लाई करूं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास स्क्रॉल आ गई यहाँ पे। लेकिन अगर मैं यहाँ पे स्क्रॉल अप्लाई करता हूँ, स्क्रॉल अप्लाई करता हूँ तो ये यहाँ पे मेरे पास स्क्रॉल आ गई। लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि स्क्रॉल सिर्फ लेफ़्ट राइट की है, हॉरिजॉन्टल आए, वर्टिकल ना आए। तो उसके लिए मैं Overflow-y को अप्लाई करूँगा और मैं यहाँ पे उसे हिडन कर देता हूँ। तो ये वाई से जो है वो हिडन कर देगा स्क्रॉल को और हमारे पास सिर्फ आ, ये यहाँ पे वर्टिकल जो है वो ख़त्म हो गई है, लेकिन हमारे पास हॉरिजॉन्टल जो है वो स्क्रॉल अप्लाई मौजूद है। तो इस तरह से हम लोग Overflow के साथ खेल सकते हैं। Overflow एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है, अगर हम लोग इसे यूज़ करें डिफरेंट एस्पेक्ट से हम लोग इसे वेबसाइट में यूज़ करेंगे। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप लाजमी इस वीडियो के कमेंट में लाजमी पूछ सकते हैं। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो उसे शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, और जो जो लोग भी सीखना चाहते हैं उनके साथ ये लाजमी शेयर करें और चैनल को SUBSCRIBE कर दें ताकि आपके पास आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।